सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है इसमें मध्य प्रदेश शासन की दो अलग अलग स्वास्थ्य विभाग की वैकेंसी की जानकारी को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आप लोग देख सकते हैं पहले नंबर का नोटिफिकेशन है और इसके बाद देखिए एक और ये नोटिफिकेशन है सेकंड नंबर का यहाँ पे रहेगा। तो एक एक करके दो भर्ती के विज्ञापन मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। इनमें वेरियस अलग अलग पोस्ट हैं, इनमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हो। चलिए बिल्कुल भी हम लोग यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले वाले नोटिफिकेशन को सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बताना चाहता हूँ, ये जो वैकेंसी मध्य प्रदेश में निकाली गई भोपाल में रहने वाली है। तो भोपाल स्वास्थ्य विभाग की वैकेंसी है, All India Institute of Medical Sciences Bhopal. तो एम्स भोपाल में ये वैकेंसी आ चुकी है और ये जो वैकेंसी है डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री, तो इस विभाग के अंतर्गत यहाँ पे अलग अलग पोस्ट पे ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ है। और यहाँ पे देखिए टेबल में आपको इन्फॉर्मेशन दे दी गई है कौन कौन सी पोस्ट है। तो सबसे पहले नंबर पे काउंसलर की ये वैकेंसी है और काउंसलर की वैकेंसी के लिए ग्रेजुएशन कोर्सेज में आप लोगों से मांगा जा रहा है, साइकोलॉजी में हो या फिर सोशोलॉजी में हो और सोशल वर्क में हो, तीनों में से किसी भी में आपके पास यहाँ पे ग्रेजुएशन कोर्स है, बिल्कुल अप्लाई करें। और मास्टर डिग्री है तो अच्छी बात है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, और नहीं भी है तो भी आप लोग यहाँ पे आवेदन करें। डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं बोला गया है। इसमें 40 साल तक के सभी कैंडिडेट्स अप्लाई करें। एक पोस्ट है अनरिजर्व के लिए। वॉक इन इंटरव्यू और स्किल टेस्ट के थ्रू आपका इसमें आपका सिलेक्शन होगा। इसमें आपका सैलरी बीस हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पे आपको इसमें वेतन मिलेगा। इसके बाद सेकंड नंबर की ये जो पोस्ट है ये डेटा मैनेजर, तो डेटा मैनेजर की पोस्ट यहाँ पे आ चुकी है। कोई भी ग्रेजुएशन कोर्स है बिल्कुल आप सभी लोग इसमें यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ग्रेजुएशन में सभी कैंडिडेट्स आ जाते हैं इसमें, चाहे आप लोग यहाँ पे बी कैंडिडेट्स हो, चाहे आप लोग यहाँ पे बी टेक कैंडिडेट्स हो, चाहे आप लोग यहाँ पे Bsc Nursing कैंडिडेट्स हो, चाहे आप लोग यहाँ पे जो है B M L T candidates हो, और यहाँ पे जो कैंडिडेट्स यहाँ पे बी फार्मा है वो कैंडिडेट्स भी इसमें आप पे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे कोई भी कैंडिडेट्स ग्रेजुएशन कोर्स रखते हैं, स्नातक हैं, आप लोग भी इसमें अप्लाई कर दें। कंप्यूटर की नॉलेज इसमें आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत यहाँ पे आना चाहिए। तो कोई भी ग्रेजुएशन कोर्स है इसमें आवेदन करें। तीस साल तक के सभी कैंडिडेट्स अप्लाई करें। अनरिजर्व में एक पद इसमें आप पे शामिल किया गया और इंटरव्यू और स्किल टेस्ट के थ्रू आपका सिलेक्शन होगा। पंद्रह हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। तो इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से इंटरव्यू में आप लोग शामिल हो जाइए।
इसके लिए आपको डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल होना है और इंटरव्यू या स्किल टेस्ट के लिए आपको वेन्यू बता दिया गया, प्लेस आपको इसमें बता दी गई है, एम्स भोपाल में इस जगह पे आपको जाना है, आपको इंटरव्यू में शामिल होना है। और इंटरव्यू की डेट देखिए तीस नवंबर 2023 थर्सडे के दिन सुबह 10 बजे आपको उपस्थित होना होगा फ़ोटोकॉपी का सेट लेके और आपके जितने भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं आपको इंटरव्यू में शामिल होना है। डायरेक्टली आप लोग वहाँ पे पहुँच जाएँ और ओरिजिनल फॉर्म में भी डॉक्यूमेंट्स आप लोग कैरी करके ले जाएँ। तो ये पहले नंबर का नोटिफिकेशन है और देखिए ये जो वैकेंसी है एक साल के लिए आपको इसमें यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी और जैसी प्रोजेक्ट का यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगा तो उसी हिसाब से एक्सटेंड भी आपकी इस ज्वाइनिंग को किया जा सकता है, जैसे कि प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट रहेगी। बाकी इसमें सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग रीड कर सकते हैं। तो ये पहला नोटिफिकेशन था और अब हम लोग जो है सेकंड नंबर के वैकेंसी के नोटिफिकेशन की ओर हम लोग यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो देखिए सेकंड नंबर का ये जो वैकेंसी का नोटिफिकेशन है ये भी एम्स भोपाल की तरफ से यहाँ पे निकाला गया है। और ये ये देखिए vacancy Madhya Pradesh population control board, तो ये प्रोजेक्ट बेस यहाँ पे वैकेंसी रहेगी। और देखिए इसमें कौन-कौन सी पोस्ट है, लिखा है name of the post technician, तो ये टेक्नीशियन की पोस्ट है, इसमें एक पद यहाँ पे शामिल किया गया। ट्वेल्थ क्लास यदि पास है साइंस एज सब्जेक्ट में और दो साल का डिप्लोमा कोर्स है एमएलटी में, आप लोग इसमें अप्लाई करें। और BSc एमएलटी कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं और Bsc लाइफ साइंस वाले कैंडिडेट्स भी अप्लाई करें। तो बीएमएलटी, डीएमएलटी ये सभी कैंडिडेट्स इसमें आवेदन कर सकते हैं। हायर क्वालिफिकेशन है, रिसर्च एक्सपीरियंस है, ये कैंडिडेट्स को यहाँ पे प्राथमिकता मिलेगी, ये भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। और यदि आपके पास कोई और एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, अप्लाई कर सकते हैं। ये डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं है, लेकिन ये वाली क्वालिफिकेशन कंपलसरी बोली गई है। पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, पैंतीस साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। S C S T O B C जो कैंडिडेट्स हैं आपको एज में रिलैक्सेशन, आयु में छूट आपको मिलेगी। इसमें जो आपका ज्वाइनिंग है दो साल के लिए आपको ज्वाइनिंग मिलने वाली है और ये आपकी टेन्योर जॉब का ड्यूरेशन रहेगा। आपको आपकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी समझा दी गई है। ज्वाइनिंग लेते समय आपको ये कार्य करना होगा, कोई भी इसमें आपकी एप्लीकेशन फ़ीस आपसे नहीं ली जाएगी। इसके बाद सेकंड नंबर पे एमएसडब्ल्यू की पोस्ट है, इसमें एक पद है, मेडिकल सोशल वर्कर का पद है और ग्रेजुएश ग्रेजुएशन कोर्स मांगा गया है, पब्लिक हेल्थ में हो, एपिडेमियोलॉजी में हो, सोशल वर्क में हो, सोशोलॉजी में हो, साइकोलॉजी में हो, तो इनमें कोई भी आपके पास क्वालिफिकेशन है अप्लाई कर दें।
इसके साथ साथ आपको तीन साल का कार्य अनुभव मांगा गया है या फिर आपके पास मास्टर डिग्री है इन सब्जेक्ट्स में तो भी अप्लाई कर सकते हैं। कम्युनिकेशन स्किल हिंदी और इंग्लिश में आपके अच्छे होना चाहिए। कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो भी अप्लाई करें। इसमें तीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। पैंतीस साल उम्र रखी गई, एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा S C S T O B C को। और दो साल का आपका जॉब का ड्यूरेशन रहेगा। जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपको समझा दी गई है। कोई भी इसमें आपकी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी। तो इसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म जो है सेंड करना है और डाउनलोड कर लीजिए आप लोग एम्स भोपाल की वेबसाइट से। और ईमेल आईडी जो आपको यहाँ पे दी जा रही, इस ईमेल आईडी पे आप लोग अपना फोर्टीन नवंबर तक आप लोग अपना ईमेल आईडी पे अपना आवेदन भेज दें। और इसमें देखिए कोई भी हार्ड कॉपी और प्रिंट आउट आपको एड्रेस पे नहीं भेजना है। जो भी जानकारी है ईमेल आईडी पे ही आपको अपनी सेंड करनी होगी। इंटरव्यू में शामिल होने के लिए किसी भी तरीके का अलाउंस नहीं मिलेगा। जो भी है आप लोग अपने खर्चे पे जाके इंटरव्यू देंगे। और यहाँ पे देखिए डेट, टाइमिंग और प्लेस बता दी गए। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को जो है रिपोर्ट करना होगा रिटन टेस्ट या फिर इंटरव्यू के लिए 21 नवंबर को ट्यूसडे के दिन साढ़े नौ बजे। और एड्रेस आपको बता दिया गया है, इस पते पर आप लोगों को पहुंचना होगा जितने भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे। और जब कभी भी इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपको ये तैयार रखने हैं, ये आपके चेक किए जाएंगे, फिर आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा, इंटरव्यू आपका लिया जाएगा। तो इसमें जो भी इंफॉर्मेशन थी वैकेंसी की आपके साथ मैंने यहाँ पे कवर की। इस वीडियो में मध्य प्रदेश शासन की स्वास्थ्य विभाग के दो अलग अलग भर्ती के विज्ञापन नोटिफिकेशन मैंने आपको यहाँ पे दिखाए। इनमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से इंटरव्यू में आप लोग यहाँ पे शामिल हो पाएंगे यदि आपके पास क्वालिफिकेशन है। कुछ भी जानकारी आपको इस वीडियो से मिली है तो वीडियो को लाइक करना और आगे की वैकेंसीज़ के लिए इन्फॉर्मेशन के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की जानकारी मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.